हेलो बच्चों नजरे अब स्क्रीन पर मैं रुद्ध प्रताप सिंग आप सभी का mathematics faculty आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल अध्वैद education पर आशा करता हूँ कि आप सभी मौस्थ होंगे जबर दस्थ होंगे घर पर होंगे और सुरक्चित होंगे और यह जो आपका LATV का सीरी चल रहा है इसे काफी अच्छे से enjoy कर रहा होंगे जबरतस तरीके से question practice भी हो रहा होगा और फिर भी किसी भी एक point में या फिर छोडे छोडे question में अगर आपको doubt रह जाता है तो हमारे description box में हमारे telegram channel का link दिया रहता है उस link पे click करके आप telegram channel को join कर लें और आपना doubt आप हमें वहां पर भेज सकते हैं हम आपकी doubt solve करने में पूरी health करने वाले हैं class 9th या 10th कोई भी strength हो mathematics का doubt किसी भी chapter का आपना भेज सकता है जैन्वन competition level का भी कोई doubt रहता है तो भी भेज सकता है मैं आपकी help करने के लिए हमेशा ready हूँ ठीक है और पूरे 10th chapter है आपका linear equations in two variables lecture number 12 topic है आपका questions on a condition for solubility जो आपने condition देखा था किसी भी system को solve करने के लिए pair of linear equation in two variables को solve करने के लिए उस पर किस टाइप के questions आप से पूछे है सकते हैं उस question को करने के क्या तरीका है कैसा उस टाइप को सोचे क्या concept उसमें लग रहा है सारी चीज अपन य lecture को follow कीजिए और जैसे कि मैं हमेशा बोलते आया हूं कि अगर आपने लेटीवी में हर एक lecture को अगर मेरा फोलो किया आपने तो आपका 7 नमबर कहीं जाने से नहीं रहा कहीं जाने से नहीं रहा है चाहें CBSC बोर्ट वाले अरे सुन लो CBSC बोर्ट वाले कितना भी hard questions सा hard question बन ना बने कॉम्पटीशन लेबल पर भी ऐसा नहीं है जो ना बने जो कंसेट आपको ने लगया ऐसा हुई नहीं सकता है ऐसा धीक बच्चा पैदा हुआ उसको अगर ताज माल दिखाएंगा तो उसके लिए अजूबा है लेकि मेरा एच्छा बच्चा है ऐसा बच्चा में मैं तो चलिए श्टार करते हैं बिना किसी दरी के उससे पहले अगर आपने अपने अध्वाद एड्विकेशन के चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जा कि फटा फट सब्सक्राइब बेडन पर हिट करो और साथ इसाथ बेल आइकन को हिट करना ना बूलना का कि हर अपडेट बिना किसे पूछे आप सबी के बीच पहुंसता रहें तो चलिए स्टार करते हैं और देखते हैं क्या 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 करने क्या तरीका है कैसे उस ताइप क्यों कैसे सोचा जाए क्या कंसेट उसमें लग रहा है उसको कैसे पकड़ा जाए यह सारी बात मैं काफी अच्छ सा आपको बता रखा है तो आप जाके वो वीडियो फॉलो कर सकते हैं और आप देख सकते हो ठीक है तो चले यार स्टार्ट करते हैं आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा मस तरीके से एक दम प्यार अपना दिखा रहे होंगे और वीडियो पसंद आता है ना बच्चा तो लाइक करो सेर करो यार कॉमेंट करके एक जरूर बता उपने एक वेलुएबल कमेंट जरूर छोड़के जाओ कि हां सर कैसा सब्सक्राइब करने क्या तरीका होता है कैसे उसको निकाला जाए है कैसा उस पर थिंक किया जाए कैसे सोचा जाए ठीक है तो एक क्वेशन को देखके सोचना ही सबसे बड़ा कला है तमदे रहो अगर जिस बच्चे ने अच्छे से पकड़ लिया कॉशन को वो कड़ डालेगा अब पकड़े है कौन जो पढ़ा होगा अब जो पढ़ा ही नहीं होगा वो कॉशन क्या पकड़े है कि कौन सा एली टीवी का है कौन सा और question को अच्छे से सोच लिया बस think कर लिया तो question कर डालेगा अब think करने का तरीका क्या है कि क्या पूछा गया है यह मत देखो क्या given है ना ना यह गलती कभी मत करना कि क्या given है given देखोगे लटक जाओगे देखो क्या पूछा है ask क्या किया है आपसे क्या निकलवाया रहा है समझ गये जो निकलवा रहा है उसको निकालने के लिए सर ने कितने method बताए है क्या concept बताया है बस इतना सोचना है question खतम question गया अरे गयो रहामा गयो ठीक है तो चलिए आर देखिए आपके screen पर question आ चुका ह अज आना पड़े मेरे को slide चेंज करके तो मैं अपने उसमें questions को open कर लेता हूं ठीक है जब तक आप लोग question को screenshot डे लीजिए है ना 2 questions दिख रहे हैं आपको तो और इधर slide कर देता हूं तकि और अच्छे से दिख्या आपको ठीक है तो इन दोनों question को चलो तीन question दिखा लेत और यहां पर question सी question है कोई answer नहीं है कोई concept नहीं लिखा हूँ है ठीक है तो चलिए यार start करते हैं तो question नमर पहला देखिए पढ़िये ज़रा condition for solubility of a system of a equation पे pair of linear equation in two variable की बात करें जायज सी बात है अपन 10 ने पढ़ रहे हैं तो यहां यहां पर देखिए first question ज़रा पढ़ि iq है यानि previous years पूछे गहें ऐसा इसमें कोई question नहीं है जो नहीं पूछा गया ठीक है तो वह है वही question लेकर आए हो जो आपके board level में पूछा जा चुका है जिस question के जिस concept बार बार रिप्टेट कोश्टन से आये उस ही question को याकर लेकर आया हूं में यहां पर ठीक है ऐसा ऐस कोई question नहीं है जो एकदम book से normally question कोई नहीं है सब के पीछे कोई ना कोई concept छूपा हुआ है ठीक है तो जाला देरीखिए पढ़िए पहला question पढ़िए क्या बोल रहा है कि for what value of a k for what value of a k will the equation will the equations equation क्या given है बच्चा x plus 2y plus 7 is equal to 0 this one is your first equation पहला equation ये given है दूसरा आपको equation given 2x plus ky plus 14 is equal to 0 represents the coincident line coincident line अब बच्चा जो पढ़ा होगा पकड़ लेगा coincident line क्या होता है बच्चा coincident line क्या होता है कि एक line ये रहा दूसरा line मैंने क्या कि जा इस पर overlap कर गया ठीक है ना overlap यारे दो line आपस में एक पर एक चड़ी हुई ठीक है ना उसको बहुतने बच्चा coincident line तो भाईया यहां पर coincident line है तो solution कितने मिलेंगे बच्चा बोलो ना अरे infinite numbers of solution मिलेंगे सर infinite numbers of solution मिलेंगे तो infinite numbers of solution के लिए condition के साटिर्फाई करना पड़ेगा अब इतना पकड़ना पड़ेगा बस लिख दिया उसने coincident line यहीं लिख देता भाईया infinite numbers of solution तो बच्चा इतना नहीं सोचता इतना उसको नहीं पकड़ना पड़ता लेकिन यहां पर इसने क्या लिखा भाईया यहां पर इसने क्या लिखा यहां पर इसने लिखा सब्सक्राइब लाइन तो इसने क्या रिलेशन है condition for solubility का भाईया coincident line है coincident line है याणि एक पर एक line चड़ी हुई है this one is my first line my cell phone is my first line and second one is my hand है न मेरा hand जो है यानि सर यहां पर कोईंसिडेंट लाइन कहने का मतलब क्या बोल रहा है क्या गुमा रहा है कि वह यहां इंफानाइट नंबर अब सॉलूशन कि क्या की ऐसी वैलू निकालिए कि इन दोनों इक्वेशन जो आपको पियर ओफ लिनर एक्वेशन टू वेरियबल गीवेन है इसक सब्सक्राइब लिए तो यह जो आपको पियर ओफ लिनर एक्वेशन इन तू वेरियवल गीवेन है इसके इन्फानाइट नंबर सॉलूशन ओडिक रियर बद्टिक है क्लियर चलिया यह तक्रम इंट एक्वेशन का इवेशन है एक्ष प्लस का 2Y ना प्लस का सेवेन इस इ यह दो इक्वेशन अपने योगी बने और के की वैल्य अपने पूछ रहा है के की वैली पूछ रहा है जिस पह यह पिएर ओफफ लिनेर् से इनटू वर्याबल का infinite numbers of solutions वह उन्हें किसी भी किसी भी टीटीज इनटू अगर इनफने टामबर स्वा लिइस्ट चाहिए तो कोई भी पिर आफ लिंग वर्याबल सटिस्फाई करेगा तो तो इसके कितने सोलूशन होगा है कितने सोलूशन होगे बच्छा इंफनीट नमबर्स प्सोलूशन होगे तो जड़ा देखिए यहां पर भाईया एवन की वैलू क्या घाज्वन है सब्सक्राइब तो लिख लीजे यहां पर लिख लीजे देख लीजे तो एवन अपन में टू इसे वेलू बताईए जिस पर इंफानेट नंबर सब्सक्राइब करते हैं चलिए इस वाले को कर देता है कि 1 अपन 2 इस इक्वेशन इकवेशन को है तो k बराबर तो k की वेल्यजे अवरक देते हैं तो इस इक्वेशन का जो आपको प्यर फिलीनर रिक्वेशन गिवन ता उसके कितने नमबर सॉलूशन आजाएंगे इंफाराइट नमबर सॉलूशन आएंगे तो ज़रह देखिया अब अब जाएंगे इसको भी काट दो यह का जाएगा और यह कंडिशन होते हैं इन फानाइट नमबर सॉसचन तो तो यही पूछ रहा है कि कौन सी वैलू निकालू किया वैलू रखा जाए जिस पर यह जो आपको पियर ओफ लिनेर इक्वेशन गीवन है उसके इंफाने नंबर्स अप सॉलूशन हो या फिर बोल दिया तो को इंसिडेंट लाइन हो क्लियर आई होब की क्लिया ठीक है तो प्रेज इसको नोटडाउन कर लिजिए फटक से फटक से एकडम स्क्रीन सोट मारी है खट से ठीक है इसक्रीन सोट ले लो है ना तो आई होब की अच्छा कोश्टन था आपका पीवाई क्यू था यह प्रिविएस यह पूछा गया आप स चले नेक्स कुस्ण देखिये डिटरमाइन दी वैल्यू आफ ए एंड बी ठीक है फॉर विजदा फॉलोइंग स्स्टम अफ एं लिनियर एक्वेशन हाज इंफानाइट नंबर ओंप डिडीक है और आपको सिस्टम क्या की वेल्याय रिजा है एक एक्क्वेशन यह की वेल् बीग की वैल्यू निकालिए जिस पे जिस पे यह जो आपको पियर ओफ लिनरी एक्वेशन गीवन है वन और टू इक्वेशन जो गीवन है इसके इन्फानाइट नंबर सॉलुचन हो क्या हो बैच्छा इन्फानाइट नंबर सॉलुचन अब देखो यहां पर डिरेक्ली बोल क्या रिलेशन है आपके कंडिशन फॉर सॉलुबिलिटी पर है ना तो भाया कुश्चन पकड़ना आना चाहिए सीखना आना चाहिए थिया मनले हो दैन कुश्चन आप सॉल्व कर सकतो तो नेक्स्ट कुश्चन देखिए इसमें बोल दिया है इन्फानाइट नंबर सॉलू तो नेक्स्ट कुश्चन देख लिया होंगे चलिया आईए अब इसका सॉलूशन देखते हैं क्या आप बोला है कि ए और बी की वैलू निकाली है जिस पर यह पियर ओफ लिनेर इक्वेशन इन्टू वेरियाबल जो आपको गीवेन है वह उसका इंफानाइट नंबर ठीक है माइनस का A माइनस का 4, 2X माइनस का 4 ठीक है इन्टू का Y is equals to 2B plus का 1, this one is your first equation, clear, second one is what, sir 4X माइनस का A माइनस का 1 इन्टू का Y, ठीक है, is equals to 5B minus का 1, ठीक है, this one is your second equation, दो एक्वेशन दिये गया है, और बोला क्या जारा भाईया, यह क्या है, simultaneous linear equation in two variable है, इसमें A और B की वैलू निकाली है, जिस पे यह जो आपको पेर आपको लिनेर एक्वेशन की वेन है, उसके infinite numbers of solution हो, ठीक है sir, ठीक है sir, ठीक है sir, तो भाईया यहाँ पहले आईए A1 A2 औ B1 B2 लिख लेते हैं, तो A1 क्या है बच्चे यहाँ पे, sir A1 है 2 के बराबर, sir B1 क्या है, sir B1 है, यहाँ पे minus time of A minus 4 के बराबर, with sign बताना हमेशा मैं आप सो बोलता हूं, C1 क्या है, बच्चे यहाँ पे confuse करेंगे, गलती करेंगे, C1 लिख देंगे 2B plus 1 के बराबर, नहीं, C C1 का हमेशा LHS में लाके बताना है, तो जब इसको LHS में लाके करेंगे, तो minus time of 2B plus 1 के बराबर, clear, answer A2, A2, A2 क्या है बच्चा, 4 के बराबर, B2, B2 क्या है बच्चा, minus का A minus का 1 के बराबर, answer C2, C2 क्या है बच्चा, minus का 5B minus के 1 के बराबर, ठीक है, अब यहाँ आपने को A कन्दीशन क्या होना चीये, A1 अपन में A2, is equal to B1 upon में B2, is equal to C1 upon में C2, clear, यह कंडिशन सतिस्फाइक करना चीये, अरे यह कंडिशन बोला, सतिस्फाइक करना चीये, तो ठीक है बच्चा, A1 upon में A2 लिखो, तो 2X4, clear, B1 upon B2 बोले तो minus time of A minus का 4, upon में minus time of A minus का 1, एंसर c1 upon c2 बोलूं तो माइनस टाइम माइनस time of 2b plus का वन upon minus time of 5b minus का वन क्लियर यह रहा सर माइनस माइनस से काटो ठीक है माइनस से माइनस गया तो यहाँ देखो क्या बन गया यह बन गया यह कटके 1 by 2 ठीक है इसको भी काट दिया इसको यहाँ बन गया a minus का 4 upon में A-1 is equal to 2B plus 1 upon में आपका आगया 5B minus के 1 के बरावर ठीक है अब क्या करना बच्चे ए और B की यहां से value निकालनी है तो भाईया अगर भाईया infinite numbers of solutions चाहिए आपको तो यह तीनों आपस में कैसे होंगे इकवल होंगे तो मैं क्या करूँगा एकी value निकालने के लिए इन दोनों को आपस में compare कर दूंगा और वी की value निकालने के लिए फिर क्या करूंगा यह रहा constant time तो इन दोनों को आपस में compare कर दोगे को होंगे तो आपस में equal ही न भाईया infinite numbers of solution चाहिए तो होंगे तो एक्वाल ही तो ए और बी की वैल्यू अपने कोई यहां से मिल जाएंगी तो जड़ा देखिए क्या हो जाएगा वन बाइटू पहले एक की निकाल लेता हूं वन बाइटू इसको टू ए माइनस का फोर अपन में ए माइनस का वन क्रॉस मल्टिप्लाई करो तो ए माइनस का वन पर तो नहीं कर रहा है अपर नहीं कर रहा है अपर यहां फिसको थे बग्म हो जएगा क्या हो जाएगा तो प्लस का एट और माइनस का यह हो जाएगा और यह आपका इधर ले आओगे तो प्लस का एट और माइनस का वन के बराबर कौनों दिक्कत नहीं होना चाहिए तो एजी क्वेश्ट यहां से क्या आगए बच्चा 7 के बराबर तो एक वैलू आपको अगई 7 के बराबर आब बच्ची बी की वैलू तो बी की वैलू कैसे निकालेगे फिर इधर ले आओ तो 5B-4B is equal to क्या जाएगा 2 प्लस का वन ठीक है तो यह आगे आपका B is equal to what 3 के बराबर तो भाईया एक की जगे जब मैं 7 और B की जगे अगर मैं 3 रखूंगा तो इस इक्वेशन के infinite numbers of solution आएंगे ठीक है तो भाईया रख के देख लो अगर रख के देख लो यह तो कट गया तो यह आगेone by two is equals to क्योंज अगया आपको दिखने में दिखरा होगा 7 by 14, यानि cut के आ जाएगा 1 by 2 के बराबर, तो कौनो दिक्कत यहाँ पर देख लिजे, infinite numbers of solution का condition satisfy कर गया, कब जब A की value मैंने क्या रख दिया 7 and B की value रख दिया, मैंने 3 ठीक है, तो निकालने का तरीका आपका यही है, ठीक है, compare करके ही आपको निकाल सकते हैं, A and B की value तो I hope कि यह question आपको काफी अच्छा समझना है और अच्छा level का question था, please note down कर लेजे, इसको please note down कर लेजे अच्छा question था, level अच्छा था concept अच्छा था, ठीक है तो please note down कर लेजे, है ना यहाँ से start था ठीक है, then solve ओके चलो, देख लिए अच्छे से, अच्छा question था यह, level अच्छा था, ठीक, next question अपर आईए question number two done, question number three देखिए जरा, oh oh, कहाँ भाग रहे हो वाईया, कठे जाए question number three, find the value of a k, k की value find out किजिए, for which the following system for which the following system of a equation has, equation has, infinite numbers of solution फिर से infinite numbers of solution से बात हो रही है, ठीक है, और pair of linear equation into variable आपको यह given है, ठीक है x plus का, x plus का, k plus का 1 into का y is equals to 5, and k plus 1 into x plus का 9y is equals to 8k minus का 1, ठीक है, तो यह आपको pair of a linear equation into variable given है, और आप से क्या पुच्छे जारा k की value, क्या पुच्छे जारा बच्चा, k की value, k की value find out किजिए, जिस पे, इस system of a pair of a linear equation के, क्या है, infinite numbers of solution आए, infinite numbers of solution आए, ठीक है, तो I hope कि इस question को आपने देख लिया होगा, ठीक है, screenshot के लिए, तो आई, आप इसके solution की तरह बढ़ा जाए, और देखा जाए, क्या solution कैसे निकलेगा, इसका, आपको system of a pair of a linear equation क्या given है, x plus का, आपका, k plus का 1, ठीक है, into का y, is equals to 5, this one is your first equation, second one is what, k plus का 1 into का x, plus का 9 wire, is equals to a 8k minus का 1, this one is your second equation, clear, this one is your second equation, ठीक है, अब कब हो रहा है, क्ये की value find out किजिए, जिस पे इस equation का infinite numbers of solution हो, क्ये की value find out किजिए, जिस पे इस equation जो आपको given है, pair of linear equation, जो 2 variable given है, इसके infinite numbers of solution हो, तो भाईया, पहले आए, ये a1, a2, b1, b2, c1, c2 लिख लेते हैं, a1 क्या given है, बच्चा यहाँ पे, 1 के बराबर, b1 क्या given है, k plus 1 के बराबर, c1 क्या given है, minus के 5 के बराबर, a2 क्या given है, k plus 1 के बराबर, b2 क्या given है, 9 के बराबर, answer c2 क्या given है, minus time of 8 k minus के 1 के बराबर, ठीक है, तो यह अपने लिख लिए a1 a2 b1 b2 c1 c2 अब यह k की value निकाली है जिस पर यह pair of a linear equation 2 variable है वो उसके infinite numbers of solution है तो उसके लिए condition क्या की satisfy होना चीए a1 upon a2 is equals to b1 upon b2 is equals to c1 upon c2 अरे बोलो हाँ या ना हाँ सर किलिया रहे हाँ सर मिलकुल सही हाँ सर बिलकुल सही अब बहिए a1 upon a2 लिखा जा तो 1 upon k plus 1 के बराबर is equals to b1 upon b2 बोलूं तो k plus 1 upon में आपका 9 के बराबर and c1 upon c2 बोला जा तो minus time of minus time of 5 upon में 8k minus 1 के बराबर तो minus से minus काटो पहले तो ठीक है अब k की value निकालना है k की value निकालना है जिस पर यह तीनो term आपस में equal हो जाए तब ही तो infinite number of solution होगा तो कैसे निकालना है यह काम करते हैं इस वाले और इस वाले term को आपस में compare कर देते हैं तीनो term आपस में equal होगा तो पहले इस वाले term को ही कर लेते हैं तो क्या जाएगा 1 upon k plus का 1 is equals to आपका जाएगा यहाँ पर k plus का 1 upon में 9 के बराबर cross multiply कर दोगे तो 9 is equals to इसको इधर multiply करोगे k plus 1 into k plus 1 हो जाएगा ठीक है तो ज़्या देखो इसको solve करके तो 9 is equals to क्या जाएगा k square ठीक है plus का k plus का k और plus की 1 के बराबर ठीक है तो यहाँ देखो 9 is equals to k square plus का 2 k plus का 1 के बराबर इस 9 को उधर ले आओगे तो k square plus का 2 k plus का 1 minus का 9 is equal to 0 के बराबर तो यहाँ k square plus का 2 k minus का 8 is equal to 0 के बराबर तो यह क्या बन गया क्या बन गया quadratic equation in k अब यहाँ से k की value निकाली है middle time splitting method अरे वा रे वा क्या वा आते से क्या वा आते से तो middle time splitting method से निकालोंगे तो k square को इससे multiply तो क्या जाएगा बच्चा यहाँ पर minus का 8 k square अभी इस minus के 8 k square को ऐसे दो term में तोड़ना जिसका addition या फिर subtraction प्लस के 2 k के बराबर हो जाए और फिर से उनका multiplication minus के 8 k के बराबर हो जाए तो प्लस का आपका आजाएगा 4 k और minus का 2 k ठीक है तो इन दोनों का आपस में जब add करोगे तो plus के 2 k आ जाएगा और जब into करोगे तो minus का 8 k square आ जाएगा तो k square plus का 4 k minus का minus का आपका 2 k ठीक है और minus का 8 is equal to 0 के बराबर clear ना तो यहाँ पर देखो यहाँ से k огром लेंगे तो k class का 4 और यहाँ से minus का 2 tell लेंगे तो k plus का 4 is equal to 0 के बराबर ठीक है तो यहां से देखो k plus का 4 एक factor आ गया और दूसरा आ गया वहिया k minus का 2 is equal to 0 के बराबर तो यहां से k की दो value आ गई क्यों एक तो 2 और एक minus के 4 अब बादादी है sir k कौन सी value satisfy करेगी कौन सी value पर infinite numbers of solution मिलेंगे तो ठीक है रखके देख लेते हैं रखके देख लेते हैं बोला ठीक है तो k की value यहां minus 4 अगर मैं रखूंगा तो अभी यह तीनों आपस में अगर equal हो गया तो k की value 2 रखता हूं तब यह equal हो जाएं तो k की value 2 भी यहां पर satisfy कर जाएगा तो जाला देखिए पहले minus 4 पर check कर लेते हैं k is equals to minus 4 पर पहले चेक करते हैं k is equals to minus 4 पर करोगे तो 1 upon में minus 4 प्लस का 1 ठीक है is equals to minus प्लस का 1 upon में 9 ठीक है is equals to 5 upon में आपका जाएगा 8-4-1 ठीक है तो यह कितना आगा बच्चा 1-3 is equals to यह जाएगा आपका minus 3 upon में 9 is equals to यह जाएगा आपका 5 upon में आपका क्या आर्चाओं के 32 तो यहां पर देखिए जरा यहां पर तो यह आजाएगा माइनस का 1 बाई 3 is equals to minus का 1 बाई 3 is equals to आपका आजाएगा 5 by minus 33 ठीक है तो भाईया देखिए A1 by A2 is equals to B1 by B2 है क्या C1 by C2 भी उतना ही है क्या नहीं सर C1 by C2 आपस में ये दोनों के equal नहीं है तो ये किसका condition है ये condition है सर no solution का किसका है भाईया नो solution का लेकिन सर आपने को कैसा solution चाहिए infinite numbers of solution चाहिए यानि के की value minus 4 पर नहीं रख सकते यानि के is equals to minus 4 पर इसके infinite numbers of solution नहीं मिलेंगे तो के की एक और value आई है 2 तो 2 पर एक बर check कर लेते हैं क्या 2 पर ये satisfy कर रहा है क्या 2 पर satisfy means 5 उपन 5 उपन में eight into that seemed 1 के बरावर तो one उपन में three is equals to three upon 9 is equals to आपका आज आएगा five upon में 8 दूना का Team and 16 minus 1 तो 16 minus 1 15 को चल्ड़ाथ देखिए हैं आपे है इसको i s kyaat मैं क्यों सित्यारी स्अवी पर भाउन येजु अख आ पर आच दिभाश दो b1 by b2 is equals to c1 by c2 हो गई तो यहाँ पर आपको इससे यह समझना है कि k is equals to 4 is not satisfied not satisfied for this condition for infinite numbers of solution ठीक है इसके लिए k is equals to minus 4 satisfy नहीं कर रहा यानि k is equals to minus 4 यहाँ पर नहीं लेंगे कौन सी value बस satisfy करी है k की दो value आ रही है लेकिन दो में से बस एक ही लिया जाएगा कौन सा के जीकोस्ट टू कि क्यों के जीकोस्ट टू पर ही a1 by a2 is equal to b1 by b2 is equal to c1 by c2 हो रहा है यानि तीनों आपस में equal हो रहे है तो बहुत अच्छा लेवल का question था यह बहुत ही अच्छा लेवल सा question का प्लीज इसको दाउन कर लेज़ी ठीक है अच्छा लेबल का question था मज़ेदार question था प्लीज इसको दाउन कर लिज़िए फटाफट अब घरि यहाद कर लिज़िया और अ को इस लेबल का भी question आप से पूछा जा सकता है okay okay है sir next question पर चलें चलें sir चलें sir और भी अच्छा question है इससे भी तकड़ा question ही question ही question है next question जला देखिए find the value of a p and q find the value of a p and q for which the following system of a equation has infinite numbers of solution बोला ना infinite numbers of solution के प्यारे हैं दिवाने हैं आपके cbac board वाले तो इसवार infinite numbers of solution पे जादा questions आपके पूछे जाते हैं और आपको pair of a linear equation in two variable ये given है 2x plus 3y is equal to 7 this one is your first equation second equation is p plus q into x plus 2p minus q into y is equal to 21 के बराबर this one is your second equation अब बोला है कि p and q q की value निकाली है जिस पे इस ये जो आपको equation given है pair of a linear equation जो given है इसके infinite numbers of solution यानि बहुत सारे solution ठीक है तो ओके है ना सर ओके है ना सर चलिया आईए आजाओ आईए देखिए pair of a linear equation क्या गीवान है बच्चा 2x plus 3y is equal to 7 के बराबर this one is your first equation clear second equation is what sir p plus q into ka x plus ka 2p minus ka 2p minus ka q into ka y ठीक है is equal to 21 के बराबर this one is your second equation this one is your second equation ठीक है अब बोला पी और क्यू की value निकाली है जिस पे जिस पे जिस पे इस जो आपको pair of linear equation given है इसके infinite numbers of solution ठीक है फिर ओके सर तो भाईया यहां पर आईए पहले a1 a2 b1 b2 c1 c2 लिख लेते हैं तो a1 क्या है यहां यहां पे 2 के बराबर b1 क्या है बच्चा 3 के बराबर c1 क्या है लला माइनस के 7 के बराबर a2 क्या है यहां पे p plus q के बराबर b2 क्या है यहां पे 2p minus का q के बराबर ठीक है answer c2 क्या है यहां पे minus के 21 के बराबर ठीक है तो भाईया अगर infinite numbers of solution चाहिए तो condition के satisfy होना चाहिए a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2 यह तीनों अपस में equal होना चाहिए तो यहां पे a1 upon a2 लिखी है यानि 2 upon p plus q b1 upon b2 लिखी है तो 3 upon 2p minus का q and c1 upon c2 लिखी है तो minus 7 upon minus 21 तो minus 7 से यह गया तो यहां पे आप देख सकते हैं इसको लिख सकता हूं सब्सक्राइब करना है तो इस वाले टम को इसके साथ compare करना पड़ेगा अगर q की वैलो निकालना है तो इस वाले टम को इसके साथ compare करना पड़ेगा constant term तो यही है तीनों आपस में को यानि किसी ना किसी एक से दूसरे को compare तो करना ही पड़ेगा ऐसा थोरी निकल जाएगा है ना तो चलिए पहले इस वाले टम को इस वाले टम से compare करता हूं तो 2 upon में p plus q is equal to 1 upon 3 के बराबर तो cross multiply करिए तो 6 is equal to p plus q के बराबर कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए तो यहां से देखिए मैं निकाल लेता हूं तो p की value in term of q तो 6 minus q के बराबर हो जाएगा ठीक है मैंने क्या किया कि पी की value निकाल ले in term of q दूसरा कोई option तो है नहीं मैं क्या करूंगा यहां पे पी की value निकालूंगा in term of q यानि substitution method की तरह काम करूंगा और मैं क्या करूंगा कि दब मैं इस वाले इस वाले term को इस से compare करूंगा और जब मैं लिखूंगा तो देखिए क्या हो जाएगा 3 minus का 2p minus का q is equals to 1 by 3 तो cross multiply कीजिए तो 9 is equals to क्या जाएगा बच्चा यहाँ जाएगा 2p minus के q के बराबर और p की value में क्या लिख सकता हूं अरे p की value क्या लिख सकता हूं 6 minus का q तो 2 times of 6 minus का q ठीक है तो यहाँ पर देखिए क्या हो गया यहाँ पर देखिए क्या हो गया यह आपको add p and q दो variable चल रहे थे लेकिन आप यह one variable में convert हो गया in q में तो यहाँ से q की value आपको मिल जाएगी 9 is equals to क्या जाएगा बच्चा यहा मैं क्यूंस का 3 is equals to minus का 3 q is minus से minus गया then q is equal to 3 by 3 then q की value आगे यहां से 1 के बराबर q की value यहां पर बच्चा 1 के बराबर अब यहीं सक्यू की value यहां पुट कर देजिए तो p is equals to 6 minus का q then sir p equals to 6 minus का 1 then sir p is equals to what sir p equals to यहाँ से आजाएगा 5 ke बराबर तो भाईया P equals to 5 and Q equals to 1 जब मैं रखूंगा तो यह जो आपको system of a linear question in 2 variable given था उसके infinite numbers of solutions आ जाएंगे ठीक है तो यह भी repeated questions है आपके board level में तो इसमें रख दीजिए इसमें रख दीजिए पी की जगे क्या रख दीजिए पी की जगे आपका 5 and Q की जगे 1 देख लिए सब जगे एक ही बन जाएगा यहां रखिएगा तो क्या हो जाएगा यह हो जाएगा 5 प्लस 1 6 और 2 अपन में 6 लिखे गए तो 1 by 3 हो जाएगा 2 अपन में 6 1 by 3 और यहां देखिए पांधुना के 10 माइनस का 1 तो यहां जाएगा 9 नो और 3 by 9 करोगा तो 1 by 3 तो 1 by 3 is equal to 1 by 3 तो यह satisfy कर गया तो P की वैलू 5 और Q की वैलू 1 पे यह जो आपको pair of a linear equation गिवन थे इसके infinite numbers of solutions आपको मिलेंगी clear तो इस टाइब के question को ऐसे deal करना है आपको okay okay sir next question की तरह आईए next question आपके screen पे दिख रहा होगा oh for what value of a k for what value of a k will the system can be written as this this system system यह आपको given कर दिया गया है has a unique solution ठीक है इसके कभ unique solution होंगे और कभ एक भी solution नहीं होंगे यारी no solutions कभ नहीं होंगे ठीक है कभ no solution होंगे और कल कभ k की वैसी क्या value रखूं जिस पर यह जो आपको system given किया गया है इसके unique solution मिले एक बार और एक बार no solution मिले ठीक है एक बार क्या मिले no solution मिले क्या मिले बच्चा no solution मिले clear okay तो आईए जड़ा देखिए आईए जड़ा देखिए मन तो इसको sw दूं क्या अरे बोलो sw दूं क्या जाओ एक्स प्लस system का given है एक्स प्लस 2y is equal to 5 के बराबर ठीक है unique solution answer दूसरा आप से पूछा गया है कि no solution का भी बताईए कि k की ऐसी क्या value रखा जाए जिस पर यह no solution है ठीक है no solution है तो भाईए यहाँ पर आईए unique solution का condition क्या होता है a1 upon a2 does not equals to b1 upon b2 ठीक है answer no solution का क्या होता है a1 upon a2 is equals to b1 upon b2 does not equals to c1 upon c2 के बराबर ठीक है c1 upon c2 के बराबर तो k की ऐसी क्या value रखी जाए जो यह condition satisfy हो जाए और k की ऐसी क्या value रखी जाए जो यह condition satisfy हो जाए तो इसको आप कर येगा क्या अरे करेंगा जाएगी कि यहां से सिक्समीन नहीं रखोगा तो इसके कैसे इसके unique solution यहांगे लगेगा है नहीं की एक चुनिक lis लेटिनी एक यहांडल कोई सब कर दोछ सब्सक्राइब similar तो क्यों लेखे सब्सक्राइब्स कर दर कोई झालक थे एक यहांगे यहांडलन्स के लिए तौने का यहाँ पर 6 रख दोगे 6 तो यह क्या बन जाएगा 1 by 3 1 by 3 दोनों आपस में equal हो जाएंगे लेकिन 6 छोड़के आप और कुछ रखो 6 के अलावा और कुछ रखो माइनस 6 रख दोगे तो माइनस का 1 by 3 1 by 3 आपस में equal नहीं होंगे तो यही तो condition होता है यहीं है तो खोड़के की वैलु 6 ना लेकर और कोई भी वैलु रिया जाए के की तो उस पे क्या मिलेगा इस system of a linear equation का यूनिक सेलूशन मिलेगा ठीक है और इसका आप देख लिएगा तो प्लीज इसको नोट डाउन कर लेज़ेगा और है रख्येगा तो यूनिक सेलूशन के लिए क्या सीक आपने है k value 6 छोड़ के और कोई भी value आप रखो के उस पर इस system के मिलेगा unique solution मिलेगा तो k value 6 नहीं रखना है 2 रख लो minus 2 रख लो 1 by 2 रख लो कुछ भी रख लो रेकिन 6 बस नहीं रखना है चलिए next question next question next question देखिए find the value of alpha and beta for which the following system of a linear equation has infinite numbers of solution फिर से infinite numbers of solutions की बात किया जा रहा है infinite numbers of solution बहुत प्यार है cbsc board वालों को infinite numbers of solutions से तो इसलिए बार-बार infinite numbers of solutions पर आपसे question पूछी आते हैं question दिये जाते हैं ठीक है okay sir okay sir okay sir system of a linear equation का है यह रहा alpha और बीटा की आपको value बतानी है जिस पे infinite numbers of solution आए और यह क्या है one unique solution अच्छा इस पर कर लिजेगा मैं infinite numbers of solution के लिए बताता हूँ आप alpha और beta की value क्या किजेगा यह वैसे इस question का नहीं है पिछले वाला question के यहाँ पर type हो गया है लेकिन यह आपके लिए sw है कि मैं आपको infinite numbers of solution के लिए इस alpha और beta की value बताऊंगा आप no solution and किसके लिए unique solution के लिए बताईए कि क्या रखा जाए alpha और beta की value ठीक है जिस पे unique solution मिले और जिस पे no solution मिले तो चले आईए देखिए infinite numbers of solutions ठीक है तो आपको system आपको क्या given है देखिए ध्यान से दिख रहा है सर क्या दिख रहा है system आपको दिख रहा होगा system दिख रहा है आपने को 2x plus का 3y is equal to 7 के बराबर this one is your first equation दूसरा two times of alpha into x plus का alpha plus beta ठीक है into y is equal to 28 ठीक है this one is your first equation this one is your second equation clear okay अब भाईया यहां पर infinite numbers of solution चाहिए यानि a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2 होना चाहिए ठीक है यही होना चाहिए तो भाईया यहां पर a1 की value क्या है 2 के बराबर b1 की value क्या है 3 के बराबर and c1 की value क्या है minus 7 के बराबर clear answer यहां पर a2 की value क्या है a2 a2 की value क्या है 2 times of alpha के बराबर b2 की value क्या है sir b2 की value है alpha plus beta के बराबर ठीक है answer c2 की value क्या है c2 की value c2 की value क्या है minus 28 के बराबर तो यहां से alpha और beta की value चाहिए जिस पर यह क्या हो a1 by a2 is equals to b1 by b2 is equals to c1 by c2 हो जाए तो यहां पर क्या जाएगा 2 upon में 2 times of alpha is equals to 3 upon में alpha plus beta is equals to minus का 7 upon में minus का 28 तो minus से minus काटो 7 से 28 काटो तो यह क्या जाएगा 1 by 4 के बराबर 1 by 4 के बराबर clear तो यहां से बाइया अपने को चाहिए क्या alpha और beta की value जिस पर यह तीनों term आपस में equal हो जाए तो पहले इस term को और इस term को आपस में compare कर लेता हूं फिर में इस term को और इस term को आपस में compare कर लूँगा constant term से देन अपने को alpha और beta की value मिल जाएगी तो यहां क्या जाएगा 2 times of 2 upon में 2 times of alpha is equals to 1 by 4 तो यहां से 2 से 2 काटो पहले तो यहां क्या जाएगा 1 by alpha is equals to 1 by 4 तो यहां से alpha की value direct आपको देख रही है 4 के बराबर तो alpha की value मिल गई अपने को 4 के बराबर बीटा की value चाहिए तो इस वाले term को compare करो 3 upon में alpha plus beta is equals to 1 by 4 तो यहां क्या जाएगा 12 यहां से alpha की value आपको आगए यह 4 के बराबर तो 12 is equals to 4 प्लस बीटा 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 इस इक्वोस्टो बारा माइनस का चार इस इक्वोस्टो आठ के बराबर तो alpha की value 4 एन बीटा की value 8 रखेंगे तो यह जो आपको simultaneous linear equation in 2 variable गिवन था इसका कैसा solution मिलेगा यह infinite numbers of solution मिलेगा क्लियर ना अरे बोलो हाँ या ना हाँ सर तो भाई यह एवन अपन में टू अपन में 2 टाइमस ऑफ आलफा इस नौट इक्वस्टो क्या जाएगा 3 अपन में 3 अलफा प्लस बीटा ठीक है तो यहां से alpha और बीटा की value निकल सकती है क्या 2 से पहले 2 काटो तो यहां जाएगा तो यहां से जड़ा देखिया जड़ा क्या जाएगा alpha प्लस बीटा डज नोट इक्वस टू 3 ताइमस ऑफ alpha तो यहां से बीटा की value आ जाहेगी बीटा की value अलफा की रूप में आएगे 3 अलफा माइनस का alpha तो बीटा इक्वस्टो क्या जाएगा 2 टाइमस ऑफ अलफा ठीक नहीं रखाते हैं था नहीं होंगा तो अगर इसके बराबर नहीं होगा तो क्या हो जाएका आपको यूणिक विले का दो नहीं होना चाहिए दो रूह रही है तो टाइमेंशं अल्फा या नहीं हो dolp यानि सब्वेट गशुट को पड़ेगा विल्गा नहीं होना चाहिए कई अगर कुछ और द सक्षत क्योंова ठहल होETH 3 ऊपन में 4 प्लस 2 5 के पराबर तो यह देखिए 1 by 2 और 1 by 2 ठीक है तो इसलिए बोला गया है कि आप बीटा क्या नहीं रख सकते तू टाम्स आप आप आल्फा नहीं रख सकते यानि अगर अल्फा की वैलु अगर टू आ गया तो बीटा की वैलु फोर नहीं अगर आलफा की वैलू थ्री आ गया तो बीटा की वैलू नहीं रख सकते तो यानि टू टाइमस अफ अलफा नहीं रख सकते बीटा की वैलू तब इस टाइप के जो आपको system आपको system of pair of linear equation given है इसके unique solution मिलेंगे clear तो ऐसे ही आपको no solution के लिए condition find out कर लेना मैंने आपको unique के लिए बता दिया वैसे sw था लेकिन मैं आप बता दिया ठीक है क्योंकि अच्छा concept था इसके पीछे इस वाइस से बताया मैंने next question और last question next question and last question ठीक है क्या बोला है determine the value of a k आप इसको रख दिया जाए इसकी काम नहीं है अब मेरे को determine the value of a k ठीक है determine the value of a k so that the following linear equation have a no solution so that the following linear equation have a no solution 1 solution ना मिले k की value बताया है जिस पर 1 solution ना मिले no solution का condition यहां पर questions आपको मिल गए no condition के questions यहां पर मिल गए k की ऐसी value find out किजिए k की ऐसी value find out किजिए जिस value पर इस यह जो आपको system given है इसके एक भी solution नहीं मिले at all ठीक है, ओके ठीक है, तो भाई यह no solution का condition क्या होता है a1 upon me a2 is equals to b1 upon me b2 है ना, does not equals to c1 upon me c2 clear, यह condition होता है आपका किसका, no solution का, ठीक है ना बबाबा, अरे बोलो हाँ या ना, ओके से, तो यहाँ पर a1 की value अगर मैं लिखना चाहूँ, a1 a1 किसके बराबर है या, 3k plus के 1 के बराबर, b1 की value क्या है बच्चा, अरे बोलो रे बाबा, 3y, sorry, 3 के बराबर, y लिख रहा हूँ answer c1 की value क्या है, आपे minus के 2 के बराबर, clear वैसे अगर मैं आपे a2 की value लिखूँ, a2, a2 के 2 के बराबर, answer c2 की value अगर मैं लिखना चाहूँ, तो minus के 5 के बराबर, कौनो दिक्कत यहां तक नहीं होनी चाहिए, ठीक है न, तो अब देखो यहां पे, a1 upon में a2, यानि 3k plus का 1, upon में a2, k square plus के 1, is equals to b1 upon b2, यानि 3 upon में k minus का 2 के बराबर does not equal to c1 upon में c2, minus का 2 upon में minus के 5 के बराबर, तो minus से minus गया, minus ओखो, यह क्या हो गया ठीक है, minus से minus गया, तो minus से minus गया, तो यहां क्या बन जाएगा, या 3k plus के 1 upon में, आपका k square plus के 1 is equals to 3 upon में k minus का 2, k minus का 2, does not equals क्या जाएगा, यहां पे, 2 by 5 के बराबर 2 by 5 के बराबर ठीक है अब इसको क्या किजिए अब के की वैलू निकाल नहीं है तो इसको इधर cross multiply इसको इधर cross multiply तो करके देखना क्या जाएगा वाई यह जाएगा सथ 3K plus का 1 into का k minus का 2 ठीक है is equals to 3 times of k square है ना plus के 1 के बराबर तो k की ऐसी value find out करनी है इस पर a1 upon में a2 is equals to b1 upon b2 तो हो लेकिन does not equals to c1 upon में c2 यानि 2 by 5 के बराबर ना हो ठीक है तो यहां से देखिए इस वाले को अंदर multiply केजिए पहले 3 को अंदर multiply कीजिए 3k को तो क्या जाएगा 3k square ठीक है और 3k square minus का 2 तो यहां जाएगा minus का 6k 1 से multiply करोगे तो plus का k और 1 से multiply करोगे तो minus का 2 is equals to 3k square plus का 3 तो भाईया यहां पर भी देखिए plus का 3k square यहां पर plus का 3k square कट गया तो यह क्या जाएगा अब यह माइनस का 5k ठीक है 6 माइनस का 6 के plus का k माइनस का 5k माइनस का 2 is equals to 3 के बराबर अब इस 2 को उधर ले जाएगे तो minus का k is equals to क्या जाएगा minus का 2 देखिए तो plus का 2 और 3 plus 2 5 के बराबर यहां से k की value क्या जाएगी बच्चा 5 upon 5 यानि minus time of ठीक है तो यहां से k is equals to minus के 1 के बराबर k की value क्या आगई minus के 1 के बराबर तो k की value minus 1 पे यह जो आपको system दिया गया था इसके कैसे value होंगे कैसी कितने solution आएगे no solution आएगे एक भी solution नहीं आएगे यानि सर parallel line होंगी ठीक है तो यहां पर रखके देख लिजे क्या condition satisfy कर रहा है k की value minus 1 दो 3 into का minus 1 plus का 1 upon में आपका आजाएगा k square यानि minus 1 का square plus का 1 is equals to 3 upon में आपका आजाएगा k minus minus का 1 minus का 2 does not equal to 2 by 5 के बराबर clear ना तो यहां से देखो बच्चा minus का 3 plus का 1 upon में 1 plus का 1 is equals to 3 upon में minus का 3 is equals to 2 by 5 के बराबर does not equal to 2 by 5 के बराबर ना सर no solution का condition satisfy करना है तो यहां क्या जाएगा वहिया minus का 2 upon में 2 is equals to क्या जाएगा यह काट दो minus का 1 does not equal to 2 by 5 के बराबर ठीक है तो यहां देखिए इसको भी काट दीजे तो minus 1 is equals to minus 1 is equals to does not equals to 2 by 5 के बराबर तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है कि a1 upon में a2 is equals to b1 upon b2 does not equals to c1 upon c2 है at k is equals to minus 1 पे यानि k is equals to minus 1 पे इस system का कैसा solution मिलेगा no solution मिलेगा एक भी solution मिलेगा at all clear तो यह रहे कुछ conditions के questions जो आप से पूछे रहा सकते हैं इस pattern पे questions तो प्लीज इस questions को बहुत ध्यान से देख लीजेगा revise कर लीजेगा और इसके अलग level से questions नहीं पूछे आ सकते हैं सारे patterns आपको यहाँ पर मैंने deal कराई इस type के questions के ठीक है तो I hope कि आपको यह वीडियो कापी अच्छे से पसंद आया होगा मस तरीके समाझ में आया होगा तो प्लीज अगर वीडियो पसंद आता है तो like करें share करें अपने दोस्तों में and अपना एक valuable comment जरूर छोड़ के जाएं कि कैसा लगा आपको तो मिलता हूँ next lecture में word problem के साथ अभी के लिए इतना ही और word problem में ब्रहास्त्र देने वाला हूँ आपको जिस ब्रहास्त्र को चला कर सकते हो मढर घर सकते हो ठीक है ना मतलब अपने का जैसे कि आपने आपको मैंने बताया कि टेलिग्राम चैनल का लीक हमेशा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है उस लिंक पर क्लिक करके आप जाके टेलिग्राम चैनल को जॉइन कर सकते हैं and आपना डाउट वहां पर पूट कर सकते हैं हम आपकी डाउट सॉल करने हैं कुछ नहीं रहा पाऊंगे ना कुछ नहीं कर पाऊंगे डिस्टाब रहोगे दिन बर ठीक है तो प्लीज मेरी रिक्वेश्ट आप लोगों से खाना खूब काओ मस तरीके से दम पेल के खाओ मस्त है ना लेकिन खुश रहो मस्त रहो जबर्दस रहो और पढ़ते रहो खु कोड़ी चोटी कोशन भी अगर माइंड डिस्टर्ब है और फिर आप से एक दम से कोई आता है बोलता है तू प्लस टू कितना होगा बोल तो कि सिक्स तो माइंड एक कूल रखने का माइंड एक मतलब अपने आपको डाइवर्ट ना करने का भी एक बहुत बड़ा फक सब्सक्राइब निन में яв आपके व कमेसी में आपके जीवन में है नब जिंद्गी कितने गतीनों का है यह सोचो नब हैं किने दिन साल में भी चला जाता है कोई ठीक तो रही है कब कौन चला जाए कोई ठीक नहीं है और वह साथ साल के अगर मिनिमम एज लेकर चल रहा हो उस साथ साल में आप बीस साल पच्छी साल पढ़ते हो यानि अपने अपने लाइफ का वन बाइट थाड़ पार तो अपने पढ़ाई म क्या तरीका है खुश रहने क्या तरीका है बताओ कमेंट कर सकते हो करके बताओ खुश रहने क्या तरीका है खुश ही कब मिलती है जब अपने आपके खुश रहते हैं तो आप भी खुश रहते हो ठीक है जब अपने ही दुखी रहते हैं तो आप भी दुखी ही रहते हो ठी 65, 60 साल की जिंदधी है , उसमें आप 30 साल 32 साल पढ़ाई कर रहे हो और उसमें भी आप दुखी से रह रहरे हो , कभी और गर्फरेंट से लड़ रहे हो कभी ओपा कभी दोस्स से लड़ हो कभी बहन से लड़ रहे हो तो क्या यह जिन्दगी खतम हो जाएगी आपकी ऐसी बाद में पस्तावा ही पस्तावा रह जाएगा ठीक है तो मैं कहता हूं खुश रहो मस्त रहो है ना पढ़ाई लिखाई भी हो जाएगी अगर खुश रहोगे तब दुखी रहोगे टेंशन मे होगो कुछ नहीं कर पाऊगे ठीक है तो चलिए मिलता हूं बहुत जल्ब नेक्स लेक्टर में अभी कले इतना ही ठीक है और आप छोटी-छोटी स्टोरीज भी आने चालू हो जाएगे मेरी आपके चैनल पर अध्वाद एडुकेशन पर हैना मोटिवेशन रखना मोटिव हम देशन कैसे रखत हो मोटिवेशन मतलब क्या किसी को थेंके मोटिवेशन में सोय चैनल अब्ल मैं चुछ भी कर सकता हूं और फिर पाँच मिनट बाद दीमोटिवेट कैसे रहना है पर फ्रमान्ट उसके बारे में मैं डिस्कस करूँ गा ठीक है अपने लाइफ को कभी भी struggle में तो रखना ही है struggle तो जिन्दगी जब तक जीओगे तब तक struggle है जब तक जीना है तब तक struggle तो करता ही रहना है ऐसा थोरी है कि मतलब मस्त घर पे बैठे हो और आप रोटी खा रहे हो मस्त एकदम घर वाले भी कुछ एज तक आपको नहीं बोलते है जब बंदा 20 साल 25 साल 30 साल का हो जाता है और फिर भी घर पे बैठके रोटी तोड़ता है तो वो अपने घर पे भी बोज बन जाता है अपके फादर जो कितने दिन तक काम करेंगे कितने दिन तक वाख करेंगे उनका भी age limit है, उनको भी बैठना है, अराम करना है, उन्होंने अपनी जवानी में काम की, आप अपनी जवानी में करोगे, नहीं समझे, तो एक age limit से पहले settle होना है, यह माइंड में रखके चलना है, खुश रहना है, सबसे बड़ी बात खुश रहना है, है ना दुखी नहीं जिन्दगी में अभी बताया है मैंने कि जिन्दगी कैलकुलेट करो गया तो 65 अब 65 एर्स की है अब 65 एर्स में अगर आप कर लो उसके बाद आप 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 देख रहे हो कि आपका 25 एर थटी एर तक भी आप बच्चे भैग ढो रहे हैं तो उसमें जिन्दगी जा रहे है पढ़ाई में वन थर्ड आपकी जिन्दगी जा रहे है वन बाई टू भी बोल सकत है दुखी में कुछ नहीं होगा दुख के अलावा कुछ नहीं मिलेगा आपको ठीक है तो मिलता हूं बहुत जल्द चलो यार आई होब कि आपने सभी ने इंज्वाई किया इस ले टीवी को दैन आप अब वर्ड प्रॉब्लम आने वाला है वर्ड प्रॉब्लम का ब्रहास देने वाला हम आपको तो बाबाय टेक केर एंज्वाई हिंद लाव यू गाइज टेक केर